जीवन में हम बहुत सारे ऐसे निर्णय ले लेते हैं जिसकी वजह से बाद में हमें बहुत ज़्यादा पछताना पड़ता है। बहुत सारे डिसीजन हमारे सही भी होते हैं जिनकी वजह से हमें बहुत सारे अचीवमेंट्स मिलते रहते हैं लाइफ में, लेकिन बहुत सारे मैक्सिमम जो डिसीजन आज इंसान लेता है वह गलत ही लेता है। आज हमारी निर्णय शक्ति कमजोर है। आज हम बिना सोचे बिना समझे आज निर्णय ले लेते हैं। आज बिना सोचे और बिना समझे जब हम निर्णय लेते हैं तो मैक्सिमम हमारे जो निर्णय होते हैं, जो डिसीजन होते हैं, वह गलत ही होते हैं और उन गलत डिसीजन का हमें बहुत सारा बैड इफेक्ट देखने को मिलता है। यानी नकारात्मकता से हम भर जाते हैं, बहुत ज़्यादा हमें टेंशन, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन क्रिएट हो जाता है। जैसे कोई बच्चा होता है और वो पढ़ाई से संबंधित डिसीजन जब लेता है तो कई बार गलत डिसीजन ले बैठता है। उसको पता ही नहीं होता कि किस सब्जेक्ट में मेरा इंटरेस्ट ज़्यादा है या किस सब्जेक्ट में मैं एक अच्छी स्ट्रेंथ रखता हूँ तो वो मैं उस सब्जेक्ट को ही पढ़ूँ। लेकिन कभी-कभार क्या होता है कि बच्चे के सामने बहुत सारी मजबूरियां होती है। कभी-कभार माँ-बाप भी अपना सब्जेक्ट बच्चे के ऊपर थोप देते हैं। बच्चे को मैथमेटिक्स में इंटरेस्ट है, लेकिन माँ-बाप क्या है कि नहीं भैया तू तो साइंस बायोलॉजी ही ले। बच्चे का दूसरे सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है, उसका हिस्ट्री में इंटरेस्ट है, ज्योग्राफी में इंटरेस्ट है, लेकिन बच्चे को ज़बरदस्ती क्या दिला देते हैं, साइंस बायो दिला देते हैं, मैथमेटिक्स दिला देते हैं, तो फिर बच्चा उतनी क्षमताओं के साथ आगे नहीं बढ़ पाता, क्योंकि बच्चे को पता है कि मेरी माइंड की स्ट्रेंथ कहाँ तक है, मेरे दिमाग की क्षमताएं कहाँ तक है। वह फिर वह कठिन सब्जेक्टों में जूझता रहता है, जीवन भर संघर्ष करता है। आप ये देखो कि आपने ज़बरदस्ती अपने बच्चे के ऊपर वह सब्जेक्ट थोपा है तो वह बच्चा जीवन भर उसमें संघर्ष करेगा। कभी-कभार बहुत सारे बिजनेस ऐसे होते हैं जहां पर एक गलत डिसीजन से लोगों के करोड़ों रुपए डूब जाते हैं। एक छोटा सा डिसीजन, अगर वह डिसीजन फिर बाद में हम पछताते हैं कि शायद मैं थोड़ा सा थोड़ा सा धैर्यता के साथ थोड़ा सा रुक कर इस बिजनेस के बारे में सोच लेता, पहले मार्केट की वैल्यू पता कर लेता, पहले मार्केट में जाकर उसको ऑब्जर्व कर लेता, तो शायद आज मेरा करोड़ों का नुकसान नहीं होता। लेकिन हम क्या करते हैं, आज दुनिया में जितना भी कारोबार चल रहा है वह सिर्फ एक डिसीजन की वजह से चलता है, एक छोटा सा आइडिया, और वह आइडिया ही आपके जीवन को बना भी सकता है और आपके जीवन को बिगाड़ भी सकता है। आज बड़े-बड़े बिजनेसमैन देख लो, एक छोटा सा जो डिसीजन है उनका, किसी को तो वह करोड़पति बना दिया और किसी को आज बहुत करोड़ों का नुकसान तक हो रहा है। एक छोटा सा डिसीजन।
डिसीजन आप लो, डिसीजन लेने से आप डरो मत। बहुत सारे लोगों की ये प्रॉब्लम रहती है, मैक्सिमम ज़्यादातर बिजनेसमैन जो होते हैं उनकी ये प्रॉब्लम रहती है, क्या मैं ये डिसीजन लूँगा तो कहीं गलत तो नहीं हो जाएगा, और गलत हो जाएगा तो कहीं करोड़ों रुपए मेरे डूब तो नहीं जाएंगे। जीवन में हमेशा याद रखो, डिसीजन लेने से कभी घबराओ मत हो। दो चीज़ें होती है life में, या तो सक्सेस मिलेगी या फिर फेलियर हो जाओगे, या तो सफलता मिलेगी या असफलता मिलेगी, ये दो ही चीज़ें हो सकती है। लेकिन इसके बावजूद सफलता असफलता को ध्यान में रखकर आप डिसीजन लेना कभी भी बंद ना करें। क्या पता जीवन में कब आपका डिसीजन बिल्कुल सही निकले और आप बहुत टॉप तक चले जाओ। अब बात आती है कि डिसीजन कब लेना चाहिए। एक इंसान को अपनी क्षमताओं को कब काम में लेना चाहिए। अगर आपका माइंड बहुत ज़्यादा टेंशन में है, आप बहुत ज़्यादा पहले से ही हताश हो, बहुत ज़्यादा पहले से ही चिंताओं से घिरे हुए हो, पारिवारिक माहौल आपका घर का ठीक नहीं है, पारिवारिक चीज़ों में उथल-पुथल है, तो फिर उस समय कोई बड़ा डिसीजन आप ना लें। आज बहुत सारे रिश्ते बिगड़ने का कारण क्या होता है कि जल्दबाजी में हम डिसीजन बहुत कड़े ले लेते हैं। हम सोचते ही नहीं हैं कि हमारा डिसीजन किस तरह से हमें लेना चाहिए। आज उन लोगों से भी मैं ये कहना चाहूँगा जो लगातार परिवार में कला कलेश बना रहता है, जिनके परिवार में लगातार कला कलेश बना रहता है, वो लोग आज जो नए-नए जो रिश्ते जुड़ रहे हैं लोगों के, उन रिश्तों के अंदर आज ट्रस्ट नहीं है, विश्वास नहीं है। और विश्वास ना होने के कारण वह रिश्ते क्या हो जाते, थोड़ी सी टकरार के बाद में उनके डिसीजन मेकिंग पावर है वह लूज हो जाती है और ऑटोमेटिकली वह रिश्ते तोड़ना अच्छा समझते हैं। जीवन में हमेशा याद रखें, थोड़ा सा डिसीजन लेने से पहले पाँच मिनट अपने माइंड को शांत करें और ये आगे पीछे का सोच कर डिसीजन लें कि मेरा भविष्य क्या इससे सुधरेगा, क्या मैं भविष्य में इससे खुश रह पाऊंगा। जीवन में हमेशा तोल कर डिसीजन लें। पाँच मिनट शांति में बैठें और फिर सोचें क्या मेरा डिसीजन सही है, और अगर सही है तो फिर हंड्रेड परसेंट आप उस डिसीजन को ले सकते हैं। जीवन में सफल वही होता है जिसकी डिसीजन मेकिंग पावर क्या होती है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रोंग होती है, अच्छी होती है और बहुत ज़्यादा प्योर होती है।
शुद्ध संकल्पों के साथ हमेशा भगवान खड़ा रहता है। अच्छे संकल्पों के साथ स्वयं परमात्मा आपकी मदद करता है, लेकिन गलत संकल्पों के साथ कभी भी परमात्मा खड़ा नहीं होता है। जीवन में हमेशा याद रखें, अच्छे डिसीजन लें, गलत नहीं लें। किसी का बुरा मुझे करना है ये कभी ना सोचें। हमेशा मुझे सभी का क्या करना है, अच्छा करना है। दुश्मनी कितने दिनों की रहेगी, शरीर कब छूट जाए किसी को कुछ पता नहीं है, लेकिन जीवन में अगर आप आए हो, मनुष्य जीवन आपने लिया है, तो अच्छा इंसान बनकर जियो, ताकि सब आपकी मरने के बाद भी तारीफ करें। जीवन में हमेशा अच्छे डिसीजन इंसान को लेना चाहिए, तभी जाकर आप एक सफल इंसान बन सकते हो। और मैक्सिमम सभी लोगों से मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप जो भी आपके डिसीजन जीवन के बड़े-बड़े जो डिसीजन ले, वह सवेरे के टाइम पर ही लें। चाहे तो वह अमृत वेला ले सकते हैं, सुबह मॉर्निंग टाइम पर आप ले सकते हैं, लेकिन सवेरे के टाइम पर जो आप डिसीजन लेंगे वह डिसीजन आपका जीवन भर बहुत अच्छा बनाएगा। क्योंकि जो सवेरे के टाइम डिसीजन लेते हैं तो मन आपका शांत होता है, आपका मन शांत होता है तो इसका मतलब आप एक अच्छा डिसीजन ले सकते हैं। बहुत सारे बड़े-बड़े बिजनेसमैन हुए और बड़े-बड़े बिजनेसमैन ने क्या किया, अपने डिसीजन मेकिंग पावर के जरिए ही आज करोड़ों अरबों का कारोबार वो चला रहे हैं। तो जीवन में हमेशा याद रखें, आपका डिसीजन ही आपको उन्नति तक ले जाएगा, आपका डिसीजन ही आपको एक सफल इंसान बनाएगा। जीवन में डिसीजन लेने से कभी ना घबराएं। कभी भी अगर आप फेल भी हो जाते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप वहाँ पर ही स्टॉप कर दें। जीवन में हमेशा निरंतर इंसान को आगे बढ़ते ही रहना चाहिए। अगर इंसान लगातार आगे नहीं बढ़ेगा तो वह कभी भी सफलता को प्राप्त नहीं कर सकता।